मद्धिप्रदीश में नगरी ने काये चुनाओ के दूसरे चरण के मद्दान का अबुक कुछी ही समय शेश बचा है जिसके चलते कॉंग्रिस भाजपा ने चुनाओ प्रचार के अंतिम दिन अपनी अपनी जीत के लिए पूरी ताकत जूंग दिये वहीं बात करें साजापुर जिले की अकोदियान अगर परिशत की तो यहाँ वाट क्रमांग 13 से भाजपा प्रत्याशी नरेंद्र महता ने तूफानी जन्सम पर कर मतदाताओं से जीत का अशिरवाद लिया है शाजापुर जिले की अकोदियान अगर परिशत के लिए 13 जुलाई को मतदान होगा मतदान के पहले चुनाओ प्रचार के अंतिम दिन कॉंग्रिस और भाजपा पार्शत प्रत्याशी ने अपनी जीत के लिए तूफानी जन्सम पर किया है मतदाताओं से जीत की अपील की है वहीं वाड क्रमांग 13 के भाजपा प्रत्याशी नरेंद्र महता ने कारेकरताओं से भारी जन्सम हूँ के साथ जन्सम पर किया और मतदाताओं से भाजपा गोजदाने की अपील की है सम्मानी मतदाताओं दूबी आने वाली तेरा तारीफ है वाड क्रमांग 13 से में नरेंद्र महता भार्टी अल्ता भार्टी प्रत्याशी के रूप में आपके सामने हूँ वाड के चवुमों की विकास के लिए मैं क्रत संकल कित हूँ वाड तेरा में चवुदा में पंद्रा में आपकी जो मुल्भुट समस्या है उसका निराकरण करूंगा उसके बाद जाटपुरा में दुर्गा मंदी पर शेड का निर्मान और साथ ही एक मांगलिक भवन का निर्मान किया लाएगा जिसके शाजी ग्याओं आदी सभी कार पड़ेगा और धर बेठे आपके सारी सुविदाएं फिर्दान करूंगा इसके साथ आपका सैयोग समर्दन आशिरवाद हमेशा मिलता रहे इसे आशा के साथ धन्यवाद जैइन जैवारत फिलाल देखना हुगा कि नगर परिशत चुनाओं के घमासान के बीच शांद चित बैठे मत दाता किसे अपना पार्शत चुनते हैं गुलाना से पंकजराठोर की रिपोर्ट